हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल की जो इंटरनेट है उसको कैसे शेयर कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर, यानी कि आप अपने जो भी मोबाइल डाटा है इसको कैसे शेयर करना है अपने कंप्यूटर के अंदर या फिर अपने लैपटॉप के अंदर। तो यहाँ पर हमने तीन प्रोसेस का बात किया है। सबसे पहला बात किया है हमने ब्लूटूथ से आप अपने कैसे शेयर कर सकते हैं इंटरनेट को कंप्यूटर के अंदर। दूसरा हमने यहाँ पे बात किया है कि आप अपने इंटरनेट को, मोबाइल इंटरनेट को कैसे शेयर कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के अंदर, वो भी केबल के थ्रू, ठीक है। थर्ड हमने यहाँ पे बात किया है कि आप अपने अपना मोबाइल का hotspot ऑन करके और जो कंप्यूटर का वाईफाई ऑन करके किस तरह से अपने इंटरनेट को शेयर करेंगे। तीनों चीज़ों का हमने जिक्र किया है और यहाँ पे सेटिंग का भी बात किया है, कौन कौन सा सेटिंग आपको इनेबल करना होता है सबसे पहले। तो सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पर साइड में एक्शन सेंटर के अंदर और यहाँ पर ऑल सेटिंग का ऑप्शन है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सेटिंग का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। सिंपली आप जाकर के स्टार्ट बटन पे यहाँ पर क्लिक करके ऑल ऐप्स के अंदर यहाँ पे या फिर यहाँ पे सर्च करके सेटिंग सर्च करके और यहाँ पे डायरेक्टली आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर हम आएंगे, ठीक है। नीचे की तरफ यहाँ पे एडवांस नेटवर्क सेटिंग, इस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं नेटवर्क एडेप्टर्स के अंदर, ठीक है। आपको यहाँ पे जैसे यहाँ पे ब्लूटूथ नेटवर्क कनेक्शन है, यहाँ पे यहाँ पर आप देख सकते हैं पर्सनल एरिया नेटवर्क, इसको इनेबल कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर जैसे इस पर आकर हम राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप तीन चार ही ऑप्शन एक दिया है, एक तो रिमूव आइकन दिया है, ओपन सेटिंग दिया है, रिसीव ये दिया है, ठीक है। यहाँ पर पर्सनल एरिया नेटवर्क की ऑप्शन यहाँ पर नहीं आ रही है, इसलिए यहाँ पर हम आकर के इसे इनेबल कर देंगे, ठीक है। अब आप देखते होंगे कभी-कभी आपके कंप्यूटर में यहाँ पे वाईफाई का ऑप्शन नहीं आता है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी वाईफाई का जो सेटिंग है इसे इनेबल कर देंगे, ठीक है। और इथरनेट का भी हम जो यहाँ पे ऑप्शन है इसको भी इनेबल कर देंगे, ताकि हम तीनों चीज़ों से, जैसे यहाँ पे ब्लूटूथ के थ्रू हम अपने इंटरनेट को एक्सेस कर सके, इथरनेट के हम थ्रू अपने इंटरनेट को एक्सेस कर सके और वाईफाई के थ्रू हम अपने इंटरनेट को एक्सेस कर सके। हमने यहाँ पे तीनों सेटिंग को इनेबल कर दिया है। अब सिंपली हम चलते हैं अपने ब्लूटूथ के अंदर। तो सिंपली इस पर हम आएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है ज्वाइंट पर्सनल एरिया नेटवर्क। उस पे उससे पहले आपको क्या करना है कि सिंपली आपको यहाँ पर आना है, ब्लूटूथ के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप मेक श्योर कि आपकी जो कंप्यूटर है या फिर मोबाइल है कनेक्टेड नहीं होना चाहिए ब्लूटूथ। यदि है भी तो यहाँ पर राइट क्लिक करके उसे फॉरगेट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद से आपको प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। सिंपली आपको यहाँ पर आना है, राइट क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, आ, मैं अभी ब्लूटूथ सबसे पहले बताऊंगा कि किस तरह से कनेक्ट करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे ज्वाइन पर्सनल एरिया नेटवर्क, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर आना है ऐड अ ब्लूटूथ डिवाइस, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सर्चिंग होने लग गया। अब आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल के ऊपर जाना है। जैसे मैं अपने मोबाइल के ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं अपने मोबाइल के ऊपर आ गया हूँ, ठीक है।
यहाँ पर आना है, आप अपने ब्लूटूथ को यहाँ पे सिंपली ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपको ब्लूटूथ की सेटिंग, ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं आप ऑन है, ठीक है। इसके, इसके पहले एक और चीज़ आपको करना है कि आपको यहाँ पे नेटवर्क एंड इथरनेट के अंदर आपको जाना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर hotspot इस पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर bluetooth tethering इस पर जो है इसको इनेबल कर देंगे, ठीक है। इतना करने के बाद आप आएंगे अपने मोबाइल के computer के अंदर, ठीक है। यहाँ पर मैं अपने computer के अंदर आ गया हूँ और सिंपली यहाँ से आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको एक आप नोटिफिकेशन एरिया में आप देखेंगे यहाँ पर ऊपर की तरफ कि पेयर एंड कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, सिंपली इस पर पेयर एंड कनेक्ट पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। और इसमें भी जो है यस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी यहाँ पर दोबारा पेयर का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली आप अपने मोबाइल में पेयर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपकी यहाँ पे मोबाइल कनेक्ट होना शुरू हो गया है, ठीक है। सिंपली इस पर राइट क्लिक करेंगे, जो आपके मोबाइल कनेक्ट हो गया इस पर राइट क्लिक करेंगे, कनेक्ट, कनेक्ट यूजिंग आ रहा है, इस पर आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे, एक्सेस पॉइंट पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपकी देख सकते हैं कनेक्शन सक्सेसफुल हो गया है। मेक श्योर कि आपकी मोबाइल की इंटरनेट यहाँ पे ऑन होना चाहिए। आप देख सकते हैं हमारा मोबाइल का इंटरनेट यहाँ पे ऑन है। अब चलिए यहाँ पर आते हैं बैक, ठीक है। यहाँ पे इसको मिनिमाइज करते हैं। अब यहाँ पर हम गूगल क्रोम को यहाँ से ओपन करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा एक ऑप्शन यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे इंटरनेट से ऐसे कनेक्टेड है, यहाँ पे यहाँ पे नियर बाय शेयरिंग यहाँ पे ऑन ऑन ऑटोमेटिक ऑन हो गया है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पर हम इसमें कुछ भी सर्च करते हैं, जैसे यहाँ पर फॉर एवर लिविंग यही सर्च करते हैं, देखते हैं हमारा इंटरनेट चल रहा है कि नहीं। हाँ, यहाँ पर बेसिकली आप देख सकते हैं आपकी इंटरनेट काफ़ी अच्छे से चल रही है, ठीक है। तो आप ये चीज़ समझ गए कि किस तरह से हम अपने ब्लूटूथ को, अपने ब्लूटूथ से इंटरनेट को कैसे शेयर करेंगे अपने लैपटॉप के अंदर, ठीक है। अब चलिए हम अगली यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आप अपने केबल के थ्रू किस तरह से इंटरनेट को शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं अपने ब्लूटूथ को यहाँ पे बंद कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपको ये चीज़ कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। इस, इसको भी वाईफाई को भी बंद कर देते हैं। यहाँ पर आते हैं हम, आप देख सकते हैं जो है मोबाइल से कनेक्ट किया है अपने लैपटॉप के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे कुछ अभी केबल के थ्रू हमने कनेक्ट किया है, तो कुछ इस तरह से आ रहा है। सिंपली यहाँ पर आपके मोबाइल में आप देख पाएंगे कि यहाँ पे एक ऑप्शन एंड्रॉयड सिस्टम नाम के एक यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। सिंपली टैप टू ऑप्शन इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आएंगे USB tethering, इस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। बेसिकली यदि आपको USB tethering नहीं आ रहा है तो सिंपली आप क्या करेंगे, यहाँ पर सेटिंग के अंदर जाएंगे। मैं आता हूँ यहाँ पे सेटिंग के अंदर, ठीक है। सेटिंग के अंदर यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और फिर यहाँ पर hotspot के अंदर आप आएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे USB tethering, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन होगा, इसको सिंपली आपको इनेबल कर लेना है, ठीक है। सिंपली यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इनेबल कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ भी एक ऑप्शन आ रहा है USB tethering का ऑप्शन आया है, यहाँ पर इनेबल कर देते हैं। तो इससे आप जो है कि आप इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड हो जाएंगे। मेक श्योर कि आप यहाँ से अपने इंटरनेट को कनेक्ट रखे होंगे, ठीक है। सिंपली आते हैं यहाँ पे गूगल क्रोम के अंदर, ठीक है। मैं इसको दोबारा रीलोड करता हूँ। यदि रीलोड हम करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आ गया है, ठीक है। इसको एक बार और आगे की तरफ फॉरवर्ड करके देखते हैं कि हाँ सच में आया है कि नहीं, ठीक है। यहाँ पर आप बेसिकली आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे हमारा इंटरनेट कनेक्टेड हो गया है।
तो कुछ इस प्रकार से आप जो है अपने केबल के थ्रू इंटरनेट को शेयर कर सकते हैं अपने लैपटॉप के अंदर। चलिए यहाँ पे थर्ड प्रोसेस है उसको जान लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने जो भी इंटरनेट कनेक्टिविटी थी ब्लूटूथ के थ्रू उसको भी बंद कर दिया है और जो केबल के थ्रू हमने यहाँ पे कनेक्ट किया था उसको भी हमने यहाँ पे बंद कर दिया है। अब चलिए हम समझते हैं कि आप थर्ड जो प्रोसेस है हमारा कि हम अपने hotspot को कैसे ऑन करेंगे और वाईफाई को कैसे ऑन करके इस तरह से इंटरनेट को शेयर करेंगे। तो सिंपली हम आते हैं अपने ऊपर से ड्राई करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिया है hotspot का। सिंपली इस पर लॉन्ग प्रेस आपको किए रहना है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वाईफाई hotspot ऐसे एक ऑप्शन आ रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करना है, ठीक है। नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पर तो एक यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है hotspot पासवर्ड, इस पर आप क्लिक करके आप अपने पासवर्ड को देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आएंगे सिक्योरिटी के अंदर आप अपने पासवर्ड को यहाँ पे नन भी कर सकते हैं, लेकिन बेसिकली कोई भी आपको आपका इंटरनेट जो है एक्सेस कर सकता है, इसलिए यहाँ पे पासवर्ड दे दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आकर हमने अपने पासवर्ड आप देख सकते हैं वन टू थ्री से लेकर एट तक है, ठीक है। अब आते हैं अपने hotspot को ऑन कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम आते हैं बैक, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा hotspot ऑन है, ठीक है। अब आते हैं अपने computer के अंदर और यहाँ पर साइड में आप देख सकते हैं जो एक्शन सेंटर होता है उसके अंदर यहाँ पे एक वाईफाई का ऑप्शन है, ठीक है। यदि आपका वाईफाई ऑप्शन नहीं है तो सिंपली आप बैक करें अपने इसी वीडियो को और लास्ट में शुरुआत में मैंने बताया है किस तरह से आप अपने ब्लूटूथ को यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे, और आप वाईफाई को कैसे इनेबल कर सकते हैं हमने यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। सिंपली आइए इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर इसे वाईफाई को यहाँ पे सिंपली ऑन कर देना है आपको, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आसपास के जो भी आपकी वाईफाई है यहाँ पे शो हो जाएगा। सिंपली आप अपने वाईफाई पर क्लिक करें, कनेक्ट पर क्लिक करें, ठीक है। और आकर के आपको यहाँ से कह रहा है enter, enter the network security key, तो सिंपली आकर के आपको यहाँ पर अपने जो भी यहाँ पे पासवर्ड अभी आपके मोबाइल में शो हो रहा था, सिंपली जैसे मैं आपको यहाँ पे शो करता हूँ दोबारा, इस पर क्लिक करना है, लॉन्ग प्रेस किए रहना है आपको, ठीक है। और यहाँ पर आके अपने पासवर्ड को यहाँ पे टाइप कर देना है। तो मैं यहाँ पर अपने पासवर्ड को टाइप कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं अपने पासवर्ड को टाइप कर दिया और फिर यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इस तरह से आपकी जो है इंटरनेट थोड़ी सी टाइम लेगा, आपकी नेटवर्क वगैरह चेक करेगा और उसके बाद यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप सिंबल देख सकते हैं कि आपकी इंटरनेट जो है कनेक्ट हो गया है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर हम क्रोम के अंदर आते हैं और कुछ भी यहाँ पर आकर के ओपन करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पे यही लॉगिन जो है यहाँ पर फॉरएवर जो है हमने यहाँ पे सर्च किया, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने ये ओपन हो गया है, मतलब कि हम वाईफाई के थ्रू हम किस तरह से अपने इंटरनेट को एक्सेस कर रहे हैं ये चीज़ आपने जान लिया है। अभी अभी आपको किसी प्रकार का दिक्कत आ रहा है तो सिंपली आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि उसकी आ, मैं एक सॉल्यूशन निकालूं, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, फिर अगले वीडियो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।